कर रहे थे अब इसी से हम continue करेंगे आगे तो यह जो calculation इसने बताई है ना असल में यह एच वन और यह सब elements अभी भूल जो अभी imagine करो body के अंदर text लिखावा है just एक HTML की body है उसके अंदर text लिखावा है अब उस text का heading heading जो आपके है किसी भी text को कर आप heading बनाना चाह रहे है या किसी को paragraph बनाना चाह रहे है तो उनका जो difference होगा उसका ratio क्या होगा वो तो हमें इस scale से पता चल गया था इस scale से हमें पता चल गया था कि उसका ratio क्या होगा अच्छा तो इन्होंने बोला कि अगर 12 pixel scale पे आप जा रहे है न तो उसका ratio यह होगा कि जो body होगी आपकी वो 12 pixel की होगी h1 24 pixel का होगा h2 18 pixel का होगा h3 14 pixel का होगा अब जैसे इन्होंने दोस्तने बात की कि अगर मैं अपनी body को बारा की जगा 14 pixel कर देता हूं तो accordingly मुझे अपनी heading को भी बढ़ाना पड़ेगा एक सेम एक खास ratio में बढ़ाना पड़ेगा है ठीक है क्योंकि जैसे अब देखो अगर तो body को में डबल करता हूं body को में 24 करता हूं तो heading जो वो body है 200% है ठीक है तो अगर body को मैं 24 pixel कर देता हूं तो heading को उझे लगा 40 pixel करना होगा तो यह काम मैं कैसे करूंगा अब CSS के अंदर कोई if-else तो लगता नहीं है अच्छा if-else भी लग जाता है CSS के अंदर जो जदीद वाली है लेकिन मसला ही को वो if-else के अगर हूंगा तो बहुत लंबी कहानी हो जाएगी तो इसका कोई ऐसा तरीफा होना चाहिए मेरे पास कि मैं जब भी font का size लगाऊं तो ऐसी setting से लगाऊं कि अगर मैं body को बढ़ाता हूं तो heading वगारा accordingly खुद अपने आपको grow कर ले उसी certain ratio में तो इस table में असल में वो calculation बताई गई है और वो trick बताई गई है अच्छा तो अब देखो होता क्या है body का text है 12 पिक्सल अब यहां पर बहुत गोर से एक चीज़ समझोगे न तो यह idea होगा समझ आएगा heading जो है na h1 html के जो tags होते हैं उन tags का असल में मकसद क्या है उन tags को लगाने से असल में होता क्या है उन tags को लगाने से यह होता है कि किसी भी आप जैसे हमने बिल्कुल शुरू में जिकर किया था कि markups होते हैं न markups जो हमने जिकर किया था कि markups क्या होते है कि कोई journal बना रहे है आपने किसी text को highlight कर दिया तो that is markup सही है that is markup इसका मतलब यह है कि अगर मैं किसी text को bold के tag में wrap कर देता हूँ तो उतने text पे कुछ उसको समझेगा कुछ मतलब समझेगा उसका बोल्ड के case में उसको बोल्ड कर देगा ठीक है तो अगर मैं एक certain paragraph को यह certain word को अगर बोल्ड के markup से wrap कर देता हूँ कि इधर भी बोल्ड इधर भी बोल्ड और बीच में कर देता हूँ उसको तो मेरा जो browser है वो उसका एक मतलब निकालेगा एक मतलब उसका conceive करेगा एक perception उससे लेगा कि अच्छा है इतने text को बोल्ड करके दिखाना है इसी तरीके से मैं अगर एक certain line को अगर underline के tag में wrap कर दूँ तो वो उसको समझेगा कि इसको underline करके दिखाना है ठीक है तो यह ultimately हो क्या रहा है हो रहा है इसमें कि मैं जब भी किसी text को या किसी भी चीज को HTML के document में किसी खास markup से जब wrap करता हूं तो उतने हिस्से पे खास किसम की styling apply हो जाती है यही हो रहा है ना behind the scene भाई बोल्ड का जब मैं tag लगाता हूं तो उतने हिस्से पे styling apply हो जाती है बोल्ड जब मैं अच्छा जब भी आगे उसका वो code भी आजाएगा तो HTML is nothing but a rapper ऐसे rappers है जिन पर कुछ खास किसम की styling पहले से apply होई इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ है कि अगर किसी text को मैं h1 की heading में wrap h1 के markup से wrap करता हूं तो उतने text पे एक खास किसम की styling apply हो जाएगी and what is that styling styling वह styling यह है कि जो भी इस वक्त इस वक्त जो भी body के जो text का जो size है उसका 200% यह styling है ठीक है तो h1 जब मैं लगाता हूं markup तो उस पे खास किसम की styling apply हो जाती है अच्छा क्या उस styling को मैं change कर सकता हूं बाद में इसका जवाब है हाँ ठीक है h1 का default color क्या होता है black होता है लेकिन बाद में change कर सकता हूं h1 का जो size है वो 200 pixel होता है किस से body से body का इस वक्त body का जो भी size है उससे 200 होगा इसका मतलब यह हुआ कि body का size अगर मैं बढ़ाता हूं दो पिक्सल बढ़ाता हूं तो एक certain ratio में h1 अपने आपको grow कर लेगा automatically यह समझे रहो calculation यह असल में यह बताना चाहरा है कि हमेशा यह तो एक तो इसने scale बताया देखो इस पहले वाली table के अंदर यह यह पहली वाली table है इसमें यह HTML की बात नहीं कर रहा है इनफेक्ट यह HTML की आखर तक कहीं पे बात नहीं कर रहा है तो यहां पर यह बताना चाहरा है कि according to the 12 pixel scale आपका body क्या size होना चाहिए और h1 और h2, h3 क्या size होना चाहिए according to the scale अब यह कह रहा है कि यहां पे ना यह वो रेशो में बता रहा है बात वही बात अब गौर से इसको देखो हो गए गया यह मैं दो इसको ले आता हूं इस पर बॉडी का जो साइज है वो बाई डिफॉल्ट 16 पिक्सल होता है यह हमें पता है तो अगर इस स्केल पे हमें लाना है तो क्या करना पड़ेगा बॉडी के साइज को मैं बोलूँगा 75% हंड्रेट से थोड़ा कम कर दिया है तो 75% is equal to 12 पिक्सल हो जाएगा जो बॉडी इस वक्त क्या थी 16 थी जो डिफॉल्ट में वो अब 12 हो जाएगी 12 हो गई अच्छा अब ये बाकी का जितना भी आइटाम है न ये चलेगा बॉडी के हिसाब से अब मैं किसी भी ऐलिमेंट पे अभी हैच वन की बात नहीं हो रही किसी भी ऐलिमेंट पे जाके एक पैराग्राफ था या एक स्पैन था या एक डिव था उस पे मैं जाके जब बोलूंगा न कि 200 परसंट तो वो रिलेटिव है किस से बॉडी के करेंट साइज से बॉडी का करेंट साइज इस तो इस 200 का मतलब क्या हुआ 24 पिक्सल ठीक है वो इक वो एक कर रहा है इसको अच्छा इस 150 परसंट का क्या मतलब हुआ कि 12 का 150 या 16 बारा सॉरी बारा और से 18 अठारा अठारा लिखा वह आप तो अब इमेजन करो कि मैं बाडी को बजाया परसंटेज में देने के मैं pixel में size दे दू पिक्सल में मैं दे दिया 20 बढ़ा दिया old age के लिए बना रहा हुआ या किसी भी वज़े से बढ़ा दिया या कम कर दिया मैंने body को हाथ से लेके दे दिया 20 pixel, तो automatically यह क्या हो जाएगा, 40 pixel, क्योंकि यह जितने भी होंगे न, यह सब body के size से relative है, इसको हम क्या बोलते है relative size relative size इसको आप कह सकते है और यह बहुत यह बाइट होता है यह पर करना पड़ता है तो H1 के rapper में rap किया है तो उस पर यह styling लगी लिए ठीक है, तो उसमें तो by default होगा मैं text का size बढ़ाऊंगा body के text का body के text का size बढ़ाऊंगा तो heading H1 अपने आप grow करेगा क्योंकि उस पर यह styling लगी लिए लेकिन imagine अभी हम कह रहे हैं, H1 ही नहीं तो हम जो किसी भी text को बनाएंगे ना जब heading तो हम उसको क्या करेंगे, किसी div में rap करेंगे उसका size 200% set कर देंगे अब यहाँ पर गलती क्या कर सकता है developer कि बजाए उसको 200 करने के, उसको वो हाथ से 24 pixel दे दे explicitly 24 pixel बता दे अब वो 24 pixel ना change नहीं होगा बताया जा रहा है, अच्छा यही वज़ा है कि आज कल pixel में font का size नहीं बताते है pixel में font का size बताने से क्या होगा, वो static हो जाएगा वो fix हो जाएगा, वो उपर नीचे नहीं हो पाएगा कुछ apps में आपने देखा होगा, वो text का size plus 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 करो तो बढ़ता है text का size, वो तो नहीं कर पाएगे हम पर, सही है, उसके लिए तो फिर हमें पूरी की पूरी CSS को change करना पड़ेगा that is impossible, CSS की file बहुत बढ़ी होती है, तो अब हम करेंगे क्या हमें कि standard set करेंगे, कि मेरी body का size क्या होगा अगर मैं 12 pixel पे जाना चाहरा हूँ, मैं कहूंगा body का size, यहां पे मैंना सीधा-सीधा 12 भी लिख सकता था, that is the same thing, मैं सीधा-सीधा यहां पे 12 लिखता तो भी यह उपर वाला सब सही काम करता है तो मैंने सिर्फ body का font pixel में देना है, एक बार fix करना है, बाकी जितने भी font होंगे मेरे पास, वो मैं तमाम के तमाम percentage में दूगा, सही है, तमाम के तमाम percentage में दूगा अब मैं आपको इसका एक benefit वगाता हूँ, बहुत भैतरीन benefit Sir, अब बाड़ी अब इमारा pixel में दी और H1 पर रैप भी किया, और H1 की साइस में 24 पिक्सल दी है अब लिए जब बाड़ी में पिक्सल में बढ़ाँगा तो बढ़ना चाहिए तुमारा सवाल में सम्झानी दुबारा बूलो Sir, मैंने कहना यह चाह रहा हूँ कि मैंनेजर अबने H1 को H1 को अब नहीं को अब जब बारे रिपीट कर रहा हूँ कि अब जब बारे रिपीट कर रहा हूँ तुम समझ जोगे उससे H1 कजब टेग लगा दिया तो मैंने बाइड इफॉल्ट यह स्टाइलिंग करती है साहिए मैं सही है अभी मैं वो उस case में बात कर रहा हूँ कि अगर H1 नहीं होता तो हम खुद करते पर यह लेकिन हमारी असानी के लिए H1 का tag बना दिये गए हमारी असानी के लिए अच्छा अब इसका में तुम्हें benefit बदाने लगा था कि क्या है mobile phone में और different operating systems में यह एक option होता है कि आप text का जो size है न वो बड़ा या छोटा कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर यह option है इसको मैंने बड़ा किया और बड़ा किया और बड़ा किया यह full बड़ा कर दिया मैंने text ठीक है अब जब मैं वापिस जाओंगा ना पीछे setting में तो देख टेक setting का जो font तो वा automatically evenly grow हुआ है मैं वापिस जाता हूँ और इसको बिल्कुल छोटा कर देता हूँ यह evenly छोटा हुआ है अच्छा इससे होता क्या है कि जितनी भी apps होती है मेरे mobile में install यह जितनी भी website खुलती है उन सब को यह पता चल रहा होता है कि default text का size क्या दिखाना है अच्छा तो आपने अगर यह वाला standard follow किया हुआ होगा तो यहां पे आपकी app बिल्कुल perfectly काम करेगी इसको मैं वापस से दर्म्यान में कर देता हूँ जो के default size है और मैं इसकी sharing रोक देता हूँ अच्छा तो यह body का size भी आपने किसमें देना है percentage में देना है अब body का size अगर आप percentage में देंगे ना तो उससे यह वाली भी चीज cover हो जाएगी आपकी मिसाल के दौर पे मैं तो यह कह रहा हूँ नहीं कि body का size by default 16 pixel है लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि हर device में यह ब्राउजर में यह 16 pixel ही हो ऐसा जरूरी नहीं है ठीक है मिसाल के दौर पे किसी ने अपने device के accessibility में जाके उसको full किया है तो body का size क्या हो जाएगा by default जो भी full पे होगा वो हो जाएगा लेकिन आपने जब fix दिया वोगा तो आपका text फिर छोटा ही दिखेगा आपका text बड़ा नहीं दिखेगा यही वज़ा है कि जब मैं यह accessibility feature जब on करता हूं जब full पे करता हूं तो कुछ apps जैसे के WhatsApp बगारा उसमें तो बड़ा बड़ा दिखने लग जाता है यह लेकिन कुछ apps होती है वो जैसे VLC प्लेयर वो अपनी जगा रहती है उसको फर्क नहीं बड़ता क्यूंकि उन्होंने मॉस प्रबड़ी फिक्स दिया वह परसंटें में नहीं दिया वह रि किसे तो कोई job नी होती है सर्फ HTML की कोई job नी होती है तो आपका कोई स्टाइब होता है अटलीस्ट आपको Java ंचरौ तक आती हो तो फिर आपको कोई job यहनी static websites बना रहे होता है उसकी job मिलती है लेकिन HTML की यह जोब होती है जिसको म कहते है Accessibility HTML की वो developer से और designer से तोनों से ज़ किनना उसकी जम्मेदारी होती है कि accessibility पर क्या है यह सही काम कर रहा है यह नहीं कर रहा है accessibility में क्या क्या कुछ होता है मिसाल के दौर पर कोई sign up का form है तो जब मैं click करता हूं तो क्या हूं जब पासवर्ट की suggestion वहां पर आरी है प्रॉपर जब मैं कहीं पर sign up करता हूं तो मुझे remember password का option दे रहा है यह सारी चीज़े accessibility और इसके tags और इसके attributes लगाने पड़ते हैं यह खुद से नहीं हो रहा होता by default by default भी हो जाता sometime क्योंके browser smart है लेकिन actually उसमें तमाम HTML में हो सारी चीज़े मौजूद है असल में तो पीछे तो java script है लेकिन उसके attributes बना दियेंगे असानी के लिए असल में तो font styling की चीज़ है लेकिन वो tags उसके बना दियेगा है तके हमारे लिए असानी होगा अच्छा अब देखो percentage की calculation है वो निजबतन थोड़ी सी मुश्किल है अब परसेंटेज में calculation है वन वन सेवन परसेंट अब यह क्या पकवास है तो इन्होंने एक इसका असान अल निकाल है ठीक है that is called EM अब देखो EM का चक्कर किया है EM में होता है कि एक M जितना size होता है ना एक M जितना size होता है इसका अच्छा यह 12 वाले को छोड़ो 16 में यह EM ज्यादा size समझ आएगा ठीक है 16 वाले में ना इसने बोला भाई बॉड़ी का जो भी percentage है ना वह 100% अपना रखे जो भी रखना है अच्छा हमारे case में बॉड़ी का 16 है pixel 100 परसेंट जो बॉड़ी का 16 है अच्छा फिर उसके बाद हमने यह बोला कि आपका जो paragraph होगा ना वह 1 EM होगा वन इम का मतलब है अब बॉड़ी से ही रिलेटिव है सारी चीज ना वन इम का मतलब है कि बॉड़ी के अंदर जितना बड़ा एम होता है यह जितना बड़ा हमें अभी है paragraph में भी एम का साइज उतनी रखना है इसका असल मतलब ही है असल में कि जो फॉर्ण बॉड़ी का है वही फॉर्ण पैरेग्राफ कर लिए ठीक है वन इम का मतलब है हंड्रेट परसेंट तैस एच अच-टू का कितना रखना है मुझे यहां पर आके देख लेते हैं एच टू का मुझे रखना है 32 पिकसल राइट है एच वन का मुझे 32 पिकसल रखने तो बड़ी उन्रीज परसेंट तो बड रोंडी सच्पटसल इसका मतलब है 2rem 2EM का मतलब है कि body था बत्तिस हो गया ना सही है ना तो बत्十 ही थो है H1 16 पिक्सल के स्केल में देख रहे है भी है तो H1 बत्तिस है है सिसमार क्या कहानी है यह असल में परसंटेज वाली ही चीज ही है लेकिन यह जो आइटम है यह कि M के size के असाब से चलता है क्योंकि percentage में कहानी पहुझे रहे 1 1 7 100 तो ये क्या चलता है ये 1 का मतलग है 100% 1.5 1 50% तो एक्छली ये percentage को लिखने काही एक different तरीका है कोडा सा अच्छा एम में एक दो चोटे-चोटे दिफरेंसे और भी हैं लेकिन वह अभी मेरे खाले डिसकस करना मुनासिब नहीं होगा कुछ देंसिटी से उसका तालोग है अच्छा तो अभी इन्होंने अकॉर्डिंगली वह किया है अच्छा आम तर पर अब जो अभी वाले जो डिजाइनर्स हैं व तो हम वह EM के हिसाब से देते हैं अच्छा EM में देने से फायदा तो यह परसेंट वाला ही है कि जब बॉड़ी का टैक्स बढ़ता है या किसी चीज को जूम-इन किया जाता है तो क्यूंके वह EM में होता है तो बॉड़ी के अंदर जो M का साइज है उससे रिलेटेट रहता है उससे रिलेटेव रहता है साथ-साथ वह भी ग्रो करता है तो बेसिक तो फायदा यही है इसका लेकिन EM में अच्छा EM के अंदर एक और भी उनिट होता है EM किसी को पता है एक और REM होता है अब वो EM और REM क्या होता है यह हम फिर किसे दिन डिसकास करेंगे वरना भी यह बहुत जागा लब्डी हो जाएगी सही है तो EM और REM जो हो देंसिटी से कुछ तालोग होता है इसका वैल यहां पर इन्होंने जो बात लिखी है वह हम देख लेता है EM अलाव यू तो चेंज देशाइज अफ देशाइज रिलेटिव तो देशाइज अफ टेक्स इन पैरेंट अलिमेंट ठीक है सिस्टेफल्ट साइज अफ टेक्स इन वेब ब्रावजर इस 16 पिक्सल्ड यू कन दूस सिमिलर रूल तो दो शोन फर पर्संटेज रिए पर्संटेज यू पर्संटेज यहां पर उन्होंने एक बात लिखी है अच्छा यह कह रहा है कि एक्स्ट्रा पी लिखना यह लिखने की जरूरत और अब्यूसी जरूरत तो नहीं थी क्योंकि जब बॉड़ी का साइज होता है वह लिखना पड़ता है तो इसने कहा है कि बॉड़ी पर इसलिए पारग्राफ पे अलग से लिखके दिखाया है कर इंटरनेट एक्सलोरर सिक्स पर लिखना पड़ता हैं ठीक है अब यहां पर नहीं ने एक बात की है कि more font choices जो एक चार्ट बनाया था था ने कि ऐसे भी लग जाता है वैसे भी लग जाता है तो इसमें सबसे पहला तो यह था इस पैसिफाय करते थे हम फॉर्ट फैमिली करके उसके बाद दूसरा यह था कि हम बताते थे फला जगा से जाकर डाउनलोड कर लो तो यह वाला काम हम करने लगें अच्छा इसके इलावा ना हम इसका एक्सपेरिमेंट भी कर लेते हैं कल मैंने कोड लिखा वाता है इस पर बट वह फिर टाइम खतम हो उसी चीज़ को एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं जो वहाँ पे उन्होंने बताया अब देखो यहां पे एक हच वन करके एडिंग लगी वी है और एक पैराग्राफ करके पैराग्राफ लगागा है सही है और यह वाला जो दोनों है यह क्या है यह जस्ट एक डिव है ठीक कि आप 32 पिक्सल हो जो और परग्राफ 16 पिक्सल का ही होता है बट मैंने लिख दिया है कि 16 पिक्सल हो जो तो आप देखें ultimately होता क्या है कि इस heading का size और heading का size बिल्कुल same है अच्छा यह थोड़ा सा bold भी है तो मैं काम करता हूं bold भी कर देता हूं मैंने का font weight bold ठीक है तो बिल्कुल देखो एक जैसा लग रहा है कोई फर्मी है तो अब देखो आगे का काम क्या होता है आगे का काम यह होता है कि अगर मैं यहां पर आता हूं तो आप देखें H1 ने अपने आपको automatically grow किया यह मैंने zoom in नहीं किया यह सेम जूम लेवल है बलके मैं जूम लेवल को यहां से reset कर देता हूं जीरो पर कर देता हूं यह जीरो जूम लेवल है अच्छा अब मैं वापिस body पर click करता हूं और body के उपर यह जो मैंने 36 pixel का font लगाया है इसको देको हटाऊंगा तो यह दोनों एक जैसे होगा जैसी इसको मैं बढ़ाता हूं तो ना सरफ paragraph हलागे मैंने paragraph पर नहीं लगाया यह class है ठीक है और यह class कहां पर लगी है यह second वाले पर लगी है डिव में सेकंड वाले पर अप्लाई हुई है ठीक है अच्छा अब अगर मैं आता हूं इस 36 को मैं कर देता हूं सोला पिक्सल जो कि डिफॉल्ट अब सोला से जैसे जैसे बढ़ाता जाओंगा न वह नीचे वाला फिक्स है अपनी जगह पर है क्योंकि मैंने उसको हार्ड कोड़ेड फिक्स पिक्सल का साइज दिया वैं और बाकी यह paragraph और हैडिंग अपने आपको ग्रो करना है ठीक है अ और पैराग्राफ को मैं सोला पिक्सल नहीं देता बलके मैं इसको देता वन हंड्रड परसंट या वन आरियम एक ही बात है ठीक है या वन आरियम इसको देता ना अच्छा अगर कुछ भी नहीं देता तो क्या होता अगर कुछ भी नहीं देता तो क्या होता जो फॉन्ट रूसाल में दोनों चोटे बड़े हो तुर मैं जाता हूं मिसाल के दोर ठीम किर इस परग्राफ को थोड़ा सब बड़ा करना चाहर ?? तो मैं इसमें लिखोंगा 1.2 REM 1.2 REM से यह थोड़ा सा बड़ा हो गया लेकिन अब आप नोट करें इसका रेशो फिक्स रहेगा जब मैं टेक्स को छोटा करूं या बड़ा करूं यह देखो रेशो फिक्स है उसका वो उपर वाले परेग्राफ से थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है रेशो फिक्स हो गया उसका अब चाहिए मैं बॉड़ी का टेक्स बढ़ा हो या कम करूं यह मैं जूम इन जूम आउट नहीं कर रहा है यह मैं बॉड़ी का साइज कम ज्यादा कर रहा हूं अच्छा इसी तरीटे से अगर मैं H1 को भी क्या देदूं यहां पर आके मैं देदूं 2rem यह 2em तो इसका मतलब सेम है तो इससे भी वो रेशो क्या रहेगा रेशो उसका फिक्स रहेगा यहां पर मैं 36 को कम करता हूं देखो वो रेशो फिक्स हो गया तो बॉडी के टेक्स्ट से असल में तालुक है बहुत सारे एक्स्टेंशन भी होते हैं जो आपके पूरे स्क्रीन को जूम इन करके दिखा देते हैं तो वो असल में क्या करते हैं बॉडी का सिर्फ साइज बढ़ाता है पूरा पेज आटमाटिकली ग्रो करने लग जाता है तो यह हमें समझ आग अच्छा वें-एम के बारे में एक और मारा बात बताता चलू आपको को यह अपने फोटो लगाही है की की फोटो का साइज रख़ा आपने उस फोटो का साइज भी आप एम में दे सकते हैं यहां पर एक फोटो लगी विए चुन्नी मुन्नीशी और बॉडी का साइज इस वक्त है सोला पिक्सल जो होता है डिफॉल्ट अब यहां पर एक पिक्चर लगी विए जो इस हेडिंग के लास्ट तक आती है यहां तक यह स्क्वैर पिक्चर है ऐसे एक स्क्वैर पिक्चर है लेकिन जब आप बाडि का साइज बढ़ाते है ना वो पिक्चर को अपनी जगह रही एगी क्यों कि उस का साइज पिक्सल में दिया गया लेकिन अगर और वो em में होगी तो वो पिक्चर भी सात-सद बढ़ी होगी सही ऐफ एगर कोई इकभार का अर्टिकल में क्या होता है कि इमेज हम देने की कोशिश करते हैं विट जैसे देते हैं वैसे ही देंगे और कैसे देंगे अभी देख देख लेते हैं क्या होता है ये मेरे बस आगए ये कार की इमेज राइट और यहां पर मैं इस इमजी को लगा देता हूँ और मैंने कहा के भाई डॉट स्लैश और कार डॉट जेपेड अभी तो ये कार की इमेज बहुत ही बड़ी दिख रही है तो मैंने इसको बोला के भाई विर्ट आपकी क्या हो जाए दो सो पिक्सल हो जाए अब देखो इसकी कार की विर्ट दो से पिक्सल हो गई अब मैं बॉड़ी के जब टेक्स चेंज करता हूँ ना तो टेक्स छोटा हो रहा है लेकिन पिक्चर अपनी जगह है अब मैं क्या करता हूँ इसकी विर्ट पिक्सल की जगह एम में देता हूँ लेकिन क्या मैं इसको दो सो एम दूंगा दो सो पिक्सल को अगर मुझे एम में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा कॉन बदा सकता है वन जीन इपल टू वाट अवै नहीं 100 पेश्चल में कि दने शिक्टीन पिक्सल वन एम एम जो होता है वा उसका साइस क्या होता है कि M का size is called EM, body में जो भी इस वक्त font का size है, उसमें 1 M जो है, एक M का size जो है, वो 1 EM है, तो most probably 16 pixel के around कुछ, ठीक है, तो अब 200 मुझे लगाना है, अब 16-16 करके कितनी दफ़ा करूं मा तो 200 होगा, मैंने का के, calculate कर लता है, मेरी math इतनी अच्छी नहीं है, तो यहां पे करता है, मैंन EM, मुझे 12.5 लगा है, 200 pixel है और divide करूंगा, इसको मैं 16 से, तो 12.5 ही आ रहा है, सभी है, तो 12.5 जब मैं लगाऊंगा, और यहां पे मैं refresh करूंगा, यह क्या हुआ, नहीं इसको मैं असल मैं वो करके देता हूं, class करके, यह attribute में इसको शैद समझ नहीं हा रहा है, IMG, और मैंने कहा कि जो width है इसकी, सभी है, वो attribute में उसको समझ नहीं आ रहा है, तो यह आ गई यहां पर, अब देखो, मैं body का क्या करता हूं, size change करता हूं, तो image साथ साथ चोटी हो रही है, सभी है, तो यह वाली कहानी है, तो इसी लिए इसको density independent कहते है, अब density independent क्या होता है, वो हम छोड़ देता है, लेगिन फिलाल, ठीक है, जो अब हारा था, 72 pixel per inch, that was density, ठीक है, तो अब अगर 100 pixel की image है, तो वो 400 ppi की screen पे भी 100 pixel की दिखती है, और 72 ppi पे 100 pixel की दिखती है, तो how is that, अब ये density का एक चक्कर है, और बहुत घंबीर चक्कर है, लेकिन खुश्किसमती सही, ये density वाले सारे मसले, html और css level पे handle किये जा चुके है, operating system के level पे handle किये जा चुके है, तो हमें इतना सोचना नहीं होता, बट हमें चीज़े पता हो नहीं चाहिए, ठीक है, अब बुक में हम आगे चलता है, कि बुक में आगे क्या लिखा हुए लोना, more font choices हम देख रहे थे, अच्छा अब आपने अगर कहीं, जैसे केलिबरी की हम last class में बात कर रहे थे के mac machine जो होती है, उसमें केलिबरी font पहले से module नहीं होता है, ये 100% हमने verify भी कर लिया था, उसको चला के देखा था, वही same website दूसरे computer में चलती थी, जिसमें केलिबरी है तो नजर आता था, नहीं है तो नजर नहीं आता था, तो तो अब कैलिबरी font नहीं है, लेकिन मुझे लगाना है, और मैंने कहीं से वो कैलिबरी font खरीद भी लिया और मुझे license भी मिल गया उसका, अब उसको मैं CSS के तर ये कैसे apply करूँगा, उसकी coding हम चेक कर रहे हैं, तो ये मारे पास एक बड़ा famous provider है, google font, तो मैं इसका नार रखता हूँ, 7 google font, ठीक है, इसका एक अलग folder मैंने बना दिये, google font, और मैं इस google font के folder में एक index.html बना देता हूँ, और इसके अंदर एक heading लगा देता हूँ, और एक paragraph हम यहाँ से उठाके ले आते हैं, book में से, एक paragraph मैंने यह book में से उठा लिए, एक paragraph शायद और उठा लेते हैं, दो paragraph उठा लेते हैं, अच्छा, style का एक tag बना लेते हैं, जिसमें तमाम की तमामे styling हमने करनी है, ठीक है, यह हमारी styling है, जो हम इसमें करने जा रहे हैं, अच्छा, यहां पर देखो, font, face के नाम की एक, कहलो, selector है, क्योंकि selector की जगह पर लिखा है, actually selector नहीं है, यह हम न कोई चीज जब create कर रहे होते हैं, CSS में, तो यह उसके लिए मर्जी का एक नाम रखोंगा, मैंने का इसको भई, Malik font, कोई भी नाम रख सकता हूं, मेरी मर्जी का, यह मैं इसलिए रख रहा हूं, जान बुछ के ता कि आपको पता चले कि यह अपनी मर्जी का नाम होता है, वरना यहां पर जो नाम रखा वा था वो भी ठीक था, chunk 5, well अ मैं इसमें, Roboto करेंगे, तो मैं इसका कहता हूं कि Malik Roboto, यह ऐसे करेंगे, उसके बाद मुझे second number पर क्या बताना है, इसका URL बताना है, कि भाई, वो font डाउनलोड कहां से करना है, font डाउनलोड करने का web URL भी हो सकता है, HTTP वाला, और मेरे folder में कहीं पर अगर जैसे image पढ़ी हो इसे dot slash करके हो, तो वैसे भी हो सकता है, तो आम तोर पर होगा क्या, कि मैं यहां पर एक folder बनाऊंगा, fonts के नाम से, और मैं जितने भी fonts होंगे, वो इस folder के अंदर होगे, ठीक है, क्योंकि एक से ज्यादा font हो सकते है, तीन या चार, अच्छा, एक ही font, चार अलग-अलग format मे हो सकता है मेरे पास, तो font की file ना 10, 12, 15 दब हो सकती है, तो इसलिए उसको हम root पे नहीं रखते हैं, एक अलग folder बना देते हैं, अच्छा, तो मैंने कहा कि भाई, fonts slash और roboto.eot, अब ये eot तो इन्होंने लिख दिया ना, अभी और कौन-कौन से format होते हों हम देखते हैं, वेल fonts, ठीक है, देखो, रोबोटो सबसे पहले number पे आ रहा है, क्योंकि अपना माल बंदा आगे करता है, पहले ये picture, अच्छा, इसमें पहले से कुछ चीज़े सेलेक्ट हुई ही है, अब देखो, इसमें तरीका ये है Google font का, इसमें ने क्लिक किया, इस font पे, तो मुझे ये क्या क्या बता रहे है, पहले तो मुझे एक text क्लिक के बता रहे है, कि where as concept of human rights, पता नहीं, have resulted, कहरे रहे है इस तरह का कुछ दिखने वाला ही है, select text preview, continent, Asia, Europe, Oceania, ये तो सब एगी है, Africa, all countries, अच्छा, got it, Roboto font असल में एक से ज्यादा languages में मौझू है, तो मैंने इसको कहा कि एशिया और उर्दू language शाइद इसमें आ रही हो, सही है, ये किसी और language में इसका preview दिखा रहा है, इसमें उर्दू, उर्दू है, M and O, P, P में नहीं है, Muslim cat, ये क्या चीज़ है, ये भी कोई जुबान है, उर्दू, उर्दू दो नहीं है भाई इसमें, ठीक है, लेकिन काफी सारी languages है, as you can see, ये वाला font जो है वो, तमाम languages में जो यहाँ पर लिस्टेड है, मौझूद है, अच्छा, अब यहाँ पर आपको उस चीज़ की practical example मिलेगी, जो मैं बता रहते हैं, कि टाइप faces अलग-अलग होते हैं, मिसाल के तौर पर ये जो font, ये H लिखा वे है, ये H, obviously English के लिए अलग बनाया गया है, फिर Italic, Bold, ये H, सिर्फ एक लेटर जो H है, और English के अंदर, इसके कितनी फाइल्स होंगी अलग-अलग, ये कितने अलग-अलग images होंगी है, PNG image होती है, most probably behind the scene, तो ये PNG, SVG image होती है, तो एक होगा normal H, capital letter का, और एक होगा normal H, small letter का, ये मैं एक probability बता रहा हूँ, हो सकता है, इससे कहीं ज्यादा हो, दूसरा अब होगा एक bold H, capital का, और एक bold होगा, small का, अच्छा, bold के फिर 3 level हैं कम से कम, सही है, जो weight है में font का, 300, 600, 700, 800, so 800 is black, bold के भी बाद होता है, तो अब ये दो-दो का पेर न उतनी दफा होगा, तो तो करीबन 8 से 10 file होगी सिर्फ इस H की, एक font face के अदर, अब इन्होंने जितनी different languages में बनाई हैं, तो उससे multiply कर लोगा, तो काफी सारी चीज़े हैं, अच्छा, तो इसका मतलब है, इस font का जो file होगी, वो तो बहुत heavy हो जाएगी, अब हमें इतने सारी चीज़ों की ज़रूत नहीं है, हमें चाहिए सिर्फ English, और हमें चाहिए सिर्फ bold, और normal, और italic, हमें वो black तक नहीं चाहिए, अब हम क्या ग क्या चाहिए, जब मैं select करूंगा मुझे वही फाइले देगा है, अब यह मुझ से कह रहा है कि regular, एक thin है, एक light है, regular, यह नमबर बता रहा है, 100 is called thin, यह weight है, इसका 100, जब मैं CSS में weight दोंगा 100, तो it is gonna be thin, अच्छा, अगर imagine करो, मैंने 200 दे दिया, जो कह यह मौजूद नहीं यह तो वह क्या करेगा, वह 100 पे fallback करेगा, अगर, या 100 होगा या 300 होगा, 200 लगा तो देंगे, error नहीं आएगा CSS में, लेकिन 200 है नहीं, तो यह तो fallback 1 पे होगा, या तो 3 पे होगा, वह देखेंगे किस पे होगा, I am not sure किस पे जाएगा, लेकिन font के faces जो है, उसमें 200 weight वाला face है ही नहीं, तो 200 वो लगे गई नहीं, जैसे मैंने जिकर किया, अगर मिसाल को दरपे मैं सिर्फ थिन उठाओ, 100, ठीक है, तो वो by default जब display होगा, तो मैं bold लगाओ, थिन लगाओ, जो मरजी करो, वो हिलेगा नहीं अपनी जगा, क्योंकि है ही एक, हिलेगा ही नहीं अपनी आइल्स, यहां पर यह अलग-अलग sizes और अलग-अलग करके नहीं ऐसे चेक कर सकते हैं, कि किस size पर क्या दिखता है, कितना दिखता है, सही है, तो अभी इसको zoom in तो नहीं, ज्यादा मैंने कर दिया, अच्छा नहीं, बस यहीं तक है, तो इसमें आपको यह दो चीज दिखा हैं, एक thin, thin में यह 21 pixel का, 16 pixel का, 48 pixel का और 36 pixel का, preview आपको दिख गया, thin का, तो हम क्या करते है, thin को add कर लेते हैं, कि हमें यह चाहिए, कैसे add करेंगे, नीचे आया, हमने का, thin का 100 जो है न, मुझे चाहिए, italic को add नहीं किया अभी मैंने, italic नीचे आये रहा, मैंने का, मुझे यह भी चाहिए, फिर मैंने का, कि यह वाला, 100 था, यह 300 का भी मुझे चाहिए, normal, फिर 300 का, italic भी मुझे चाहिए, 400 मुझे नहीं चाहिए, मिसाल के तौर पर, सही है, मुझे चाहिए, डायरेक्ट, 800, अचा, 8 है नहीं, इसमें 9 है, तो चलो 700, 700 का सीधा वाला, और 700 का, italic यह मैंने सारे सेलेक्ट कर लिये, ठीक है, और मैं इसको ऐसे करके भी देख सकता हूं, कि यह मतलब थिन होगा, और 53 पिक्सल पे यह दिखेगा कैसा, मैं खुद का कोई टेक्स लिखके दे सकता हूं, this is my custom text, कि यह दिखेगा कैसा, और मैंने का कि भी 16 पिक्सल पे करो इसको यह 16 पिक्सल पे कुछ इस तरह का दिखेगा, सभी है तो काफी sophisticated विसम का इन्होंने एक store बनाया हूं, जहां पर font अवेलिबल है, इनके खुद के वो free में है, और कुछ शायद एक दो paid भी होंगे, I'm not sure, जब यह सारी चीज़े मैंने select कर ली मुझे जो जो चाहिए था, उस एक zip file मुझे असमे download कर दी, जिसके अंदर यह क्या आगया मेरे पास, उस सारी अलग अलग files आगई, हाँ, हाँ, हाँ ना हमने select किया था, देखो हमने कौन को ना select किया था, हमने का था, रोबोटो thin और रोबोटो thin italic, फिर regular, regular का italic नहीं select किया हमने शायद, regular का italic नहीं किय हमने, तो regular अगर मैंने किया हमने italic करूंगा नहीं होगा, यह शायद हो जाए उसको नीचे ले आए, fallback पर, यह शायद italic करती ही वह regular की जागा thin हो जाए, कुछ होगा मतलों, अभी वह कर के देखेंगे, तो इससे हमने पता यह चला है कि हम जितने भी font देख रहे होते हैं आड़ा, तेड़ा, उपर, नीचे, वो तमाम, वो ऐसा नहीं होता है कि एक ही image को उसने curve कर दिया और तेड़ा कर दिया, ऐसा नहीं होता, वो actual में एक अलग photo होती है, एक अलग photo होती है, जो PNG, SVG format में, और वो हमें नजर आ भी होती है, तो बस वो यह होता है, अच्छा ऐ जरूरी नहीं है कि इसको अलग-अलग file हो में रखा जाता है, एक file में भी हो सकता ही है, मैं इसी कोई, असल में ये क्या होती है, ये simple file होती है, text file होती है, sorry, text file कर रहा है, ये zip file होती है, kind of zip file होती है, तो इसको मैं open करके, इसको merge कर दो, merge जो जाएगा, यहाँ पर मुझे preview भी दिखा रहा है देखो मेरे operating system को समझ आ रहा है कि यह file कौन सी है मेरे operating system को समझ आ रहा है अच्छा अगर मैं double click करके वैसी इसको open कर दूँ तो यह मुझे देखो कहा खोल दिया इसमें जो last मैं दिखा था न फॉर्ण करके एक होता है control पैनल में वहां खोल दिया और इसमें बटन आ रहा है install अगर मैं install कर दूँगा तो मेरी machine में यह permanently install हो जाएगा मेरी machine में जब कोई भी website खोलेगी लेकिन मसला ही है कि मेरी machine में इंस्टॉल नहीं करना क्योंकि जब मेरा user खोलेगा तो उसके machine में तो नहीं हो गई है या तो मैं इसको instruction दूँगे ऐसे जाओ download करो save करो install करो that is very दिन में दस website खोल रहा है बंदा तो हर website के लिए इतना लंबा procedure कोई भी नहीं करने वाला तो इसलिए मैं बजाए इसको install करने के cancel cancel मैं इसको ठाके अपने computer में रखोंगा अपनी website में रखोंगा उस font के folder में और license भी इसका देखो मुझे साथ में दिया है कि भाई license भी ले जो आप साथ में तो मैंने इसको सब को copy किया license समेथ और इसको मैं उठा के यहां से ले जाओंगा अपने font के folder के अंदर और यहां वेले जाएगे इसको paste होगा क्या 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 रहो हूँ बूलो ना फॉर्ण स्लैश और थिन से शुरू करते है थिन ठीक है और थिन के लावा मेरे बस क्या है रोबोटो थिन थिन का इटालिक आ गया इसी सीक्वेंस में लिखूंगा थागे मुझे पता चलता रहा है अच्छा अब चलो इमेजन करो कि थीन ही रखा हमने सरफ अभी हमने बोल्ड बगर एड ही नहीं किया अब मैं किसी भी हेडिंग पे जाके यहां पर मैं लिख सकता हूँ कि आप क्या बंजो आप बंजो मलीक डैश रोबोटो सभी है और यह सब लास्ट वाल मैं फिलाल हटा भी दूँ अगर च सम टाइम में भी यह फेल हो जाए तो इसलिए सेरिफ तो मुझे लास्ट में रखना है स्टैक पूरा करने के लिए और इसी फैमिली का कोई एक जैनरिक आगे और भी रखूंगा जो हर कंप्यूटर में इंस्टॉल होता है ठीक है यह सेरिफ का एक फॉंड जैसे एरियल अप्लाय किया है एक एस टू नहीं है लेकिन दोनों पर अप्लाय हुआ वैक्चली हो एक्चली हो कि मुझे बुक चाहिए यहां पर उसके बाद चाहिए कोड उसके पर चाहिए रिजल्ट ऐसे चाहिए मुझे और इसको मैं रोकता हूं लाइज सर्वर को और दुबारा से करता हूं ठीक है यह मेरे पास क्या आ गया इसका मतलब पता है क्या हुआ यह वाला लोड़ी नहीं हुआ शाइब थिन है ऐसा कैसे हो सकता है जाके मैं इंस्पेक्ट में देखता हूं कोई एरर तो नहीं आ गया अच्छा यह मुझे बाकाइदा लोड़ करके दिखाता है यहां पर जब मैं पेज लोड़ करूंगा तो मुझे बाकाइदा दिखाये गई है कि इसने फॉन्ट लोड़ की है देखरो रोबोर्टो थिन एक ही लोड़ किया इसने दूसरा वाला लोड़ ही नहीं किया ऐसा कैसे भाई बुक में देखते हैं हमने कोई गड़बड की है शायद src मैंगर मुझे दो तीन देना हो तो मैं कैसे दूंगा यहां लिखा वैसने नहीं okay got it src एक ही होगा यह url 456 होंगे comma separated ठीक है यह मैंने mistake किये src का na attribute एक ही होगा और इसमें url comma separated होंगे जितने भी डालने मझे तो यह मैं comma separated करूँगा असल में हुआ यह था कि पहला वाला उठाया उसने और second वाले ने उसको replace कर दिया पहले वाले को तो सिर्फ italic रहे ग अच्छा तो अब मेरे बास थिन है और अब यह सीधा होगा तो यहां पर इसमें दोनों font उठाएवे होंगे most probably अच्छा यहां पर शो अभी भी एक ही हो रहा है दोनों नहीं शो हो रहा है मतलब वो दोनों लोड हो गया अच्छली हुआ यह दोनों लोड हो अब मैं अगर इस हमन पर आगे बोलता हूं कि font weight और जो थिन है वो 100 है मैंने गा भाई तू 600 हो जागा लेकिन यह 600 नहीं होगा क्योंके 600 वाला font face मैंने जो create किया उसमें मैंने बताया ही नहीं है यह मैंने जो मलीक रोबोटो अभी इस वक्त बनाया है अपनी CSS में एंटिटी इसमें 600 नाम को कोई font नहीं है अच्छा अब देखो मैं एक जादू दिखाता हूं और इमेजन करो इस URL के अंदर आगे मैं एक दूसरी TTF फाइल जो रोबोटों नहीं यह कुछ और है उसका 600 डाल दूँ तो जैसी मैं इसको 600 गरूंगा ना तो वो दूसरा इसको पता है कि इसको यह नी पता है कि यह फॉटो की एक लिस्ट है उनमें से कौन सी फोटो कब दिखानी है वो इसको पता है यह नी पता है यह वो एक क्या लिखा वा तो कंप्यूटर को यह आईडिया नहीं होता है इसके सिमेंटिक वैल्यूज का नहीं पता होता है कि बही जैसे यह पे एक मैंने टेक्स लिखा वह एक के अफॉंट इवन इफ इस नौर इंस्टाल्ल ऑन दा कंप्यूटर तो कंप्यूटर जब इस फॉंट को दिखा रहा होता है तो कंप्यूटर को नहीं पता होता कि यह क्या चीज कंप्यूटर के लिए जस्ट वो फोटो है पी एंजी फोटो इसने डिस्प्ले करना है वोल्ड करेंगा तो यह बोल्ड हो जाएगा या नहीं होगा मैंने यहां पर फॉंट वेट तो 600 लगाया लेकिन इसकी जगार मैं बोल्ड लिखूंगा तो क्या यह हो जाएगा वर्ड़ ड़नित में बोल्ड असल प्रीषट है बोल्ड का मतलब होता है 600 तो बिख फिस हैं एक और फिन का मतलब होता है 100 तो फिन लिख दू या हाच से 100 इस यह नहीं होगा क्योंकि एकशली वह फॉंड वेट की बाद हो रही होथी तो अब मैं जितने font यहां से add करना चाहूं उतने यहां पर add करता जाओंगो और यह URL मजीद मैं इसको लगाता जाओंगो और यह मैंने italic उठा लिया और मुझे कौन सा चाहिए थिन के बाद medium light light ठीक है और light के बाद मेरे पास है italic सभी यह light italic हो गया light italic के बाद मेरे पास है regular एक मिनदे यहां देखते हैं medium पहले है regular पहले है 300 है light उसके बाद है 400 regular regular के बाद medium मेरे तो पहले regular आएगा regular regular में मैंने italic नहीं उठाया था सभी है अब इसके बाद है regular regular और regular में मैंने regular दो बार डाल दिया और regular दो बार डाल दिया है medium होगा न अब तो सभी है medium और medium metallic सभी है और medium metallic के बाद क्या है मेरे बास medium के बाद है medium is 500 उसके बाद है 700 बोल्ड और 900 ब्लैक तो बोल्ड और बोल्ड निटैनिक उसके बाद मेरे पास है black सभी है black और black italic यह मेरी एक फॉंड की family पूरी तयार हो गई अब समझाया है यह फॉंड family क्यों लिखा है इसको में यह family है Malik Roboto is a family इसके अदर यह सारे members है इसके तो अब इसको जब मैं apply करूंग नहीं कहीं पर भी तो इन सारे जो weights में से न कुछ न कुछ यह पकड़ रहा होगा अब अगर मैं जा कर देखता हूं अपने page पे तो आप देखें यह क्या हो चुका है यह बोल्ड हो चुका है क्योंके बोल्ड इसमें मौजूद है ठीक है बोल्ड यह रहा बोल्ड बोल्ड मौजूद था तो बोल्ड हो गया अब मैं बोल्ड के साथ इटैलिक भी लगाऊंगा तो हो जाएगा मैंने का font style italic तो यह italic भी हो जाएगा सही है italic भी हो गया अच्छा आप मैं कोई ऐसा font लगाता हूं जैसे का regular जिसमें italic मौजूद नहीं है तो मैं इसमें regular लिख देता हूं regular इसमें है भी कि नहीं है regular नहीं है प्रिसेट जो css का है उसमें regular नजर नहीं आ रहा हूं ठीक है regular क्या था number उसका देख लेता है यहां से regular था 400 तो मैंने का भई 400 ताकर यह regular वाले को पकड़े और साथ में मैंने इटैलिक भी बोला है तो क्या इसको इटैलिक हो जाना चाहिए नहीं होना चाहिए सही है नहीं होगे है रिटैलिक है यह है यह चक्कर रहा है अगर इटैलिक हटाऊंगा मैं तो भी यह 400 है यह चक्कर रहा है यह 400 है पक्का इंटैलिक क्यासे हो रहा है पीझिए यह एं यह क्यासे हो रहा है भाई 400 को थो इटैलिक दिया है निये मैंना यह यह रहा है रगिवलर इटेलिक तो मैंने इसमें उठाया ही नहीं है, इटेलिक कहां से ला रहा ही है गूगल स्मार्ट कैसे हो गया है, गूगल को क्या बहुत इटेलिक तो नहीं करना चाहिए, वेल वो कुछ जोगाल लगा रहा है, कुछ कर रहा है, पता नहीं जादू चला रहा है, सही है, अच्छा एक क्वेस्चन और भी है अभी, कह भी 400 है और एक है 300, अब मैं अगर इसमें 250 लिख दूँ, या 350 लिख दूँ, तो यह क्या करेगा सही है, 350 लिख दिया मैंने, तो 350 पे भी है, 400 पे ही जा रहा है automatically, मैं 400 लिख के अंटर करता हूँ, तो 400 यह है, और 300 लिख के अंटर करता हूँ, तो 300 शायद है नहीं, 200, 100, अब यह क्या हो रहा है, यह चेंज ही नहीं हो रहा, यह फॉन्ट रोगोट ही है, यह फॉन्ट यह रोगोट ही है, मैं काम करता हूँ, इसके आगे सादें यह जो दो लगाए वाहने, इस्याट आदा देता हूँ, ताकि यह तो रोबोट हो रहे है यह यह खतम ही हो ले, अच्छा नहीं रोबोटों नहीं है रोबोटों नहीं है 350 पर वो कुछ और ही कर रहा है कहीं और ले जा रहा है और अगर इसको मैं 400 गरूँ तो अब रोबोटों को हटा रहा हूँ और लगा रहा हूँ न तो उससे कोई फर्क नहीं बढ़ रहा पॉर्ण फैमिली को मुझे पूरा स्टैक देना पड़ेगा जब ही लगेगा पूरा स्टैक देना पड़ेगा उसको मुझे एक काम करते है न हम अलग से एक डिव बना लेते हैं क्योंकि इस पर I am not तो मैं फॉर्ण साइज क्या दे दूं इसका आवई बताओ तू आरिये हैं सभी है तो अब यह नीचे एक हैडिंग जितनी चीज मेरे एक और बना ली है और साथ में इसको में क्या बोल देता हूं क्या बाप हो जाओ फॉर्ण फैमिली यह हो जाओ यार यह क्या हूँ यह तो अपलाय हो नहीं बंद हुगिया इस पैलिंग भी सभी है सब कुछ सभी है आपके लेफटाप में नहीं है फॉर्ड इस वर्ड नहीं नहीं यह लोड हो गया ना फॉर्ड असल में यह लग रहा है इसके दाथ बहुत जादा मस्ती कर लिए अब यह रहा बस मैं खेलोना नहीं हूं मेरे से खेल रहो अच्छा अब नहीं भाई यह रोबोर्टो बिलकुल ही गायब हो गया रोबोर्टो तो ऐसा है बगैर वह बगैर चोंच वाला यह तो चोंच वाला फॉन्ट आ रहा है यह क्या हो गया है मुझे लग रहा है पूरा स्टैक देंगे जब ही यह चलेगा तो मैंने कर टाइम्स कॉमन यह तो अभी भी नहीं चल रहा है यह क्या हो गया है इसको बहुत चड़ गया है इसको बाकी दूसरी स्टाइलिंग तो लग रही है मुझे लग रहा है कोड में हमने गड़बड की है इसका नाम भी चेंज कर देता हूं थोड़ा सा मली के रोबोर्ट हो जाएना वह एक साथ हो जाए अड़े अब लग गया है मैंने क्या ऐसा किया जिससे लगा है पहले डैश के साथ चल रहा था यार यह पहले नहीं चल रहा था डैश के साथ यह यह मैंने एक एक स्ट्रा यहां पर लगा दिया था इसकी वज़ा से नहीं चल रहा था यह सही है तो यह CSS कह रहा है के भाई दो नोट यूज एम्टी रूल सेट्स अच्छा एम्टी रूल साथ भी इसको नहीं चाहिए यार लग्या भी अच्छा अब लग्या ना अब दो वार वो वाला एक्स्पेरिमेंट करता है क्या एक्स्पेरिमेंट था हमारा यह 400 400 अच्छा 400 नी इसने पकड़ा यह क्या सी इन हो बबाई 300 600 800 100 पकड़ रहा है 200 नहीं पकड़ रहा क्या हो रहा है हाँ लोड होने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कुछ यह आप एरर भी शो कर रहा है यह नहीं यार लोड होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको इसको प्रॉब्लम है लेकिन यहां नेटवर्क में सिर्फ एक फॉंट अप्लोड कर रहा है यार ऐसा क्यों कर रहा है जीए अदेख लेकिन खर्रॉब्लम सिर्फ दिन वाला यहां पर शो कर रहा है लोड होता वा यार यह पहला वाला इसके आगे कोई शोह नहीं कर रहा है कि लोड हो भी रहा कर नहीं हो रहा एक मिनट इसको उठाता हूँ और इसको उठागे मैं यहां पर पेस्ट करता हूँ कि इसने एक्जेक्ली क्या लिखा हुए इसका URL शुरू हुआ यहां से और यह खतम हो गया अधर URL के बद फॉर्मैट ओके गॉर्ल के साथ इसने फॉर्मैट लगाया गया जो मैं नहीं लगा तो मैंने उसमें नहीं लगाया था हुआ थोड़ी दिर पहले तक बोल्ड भी हो रहा था सब कुछ अरा था हुआ हुआ थोड़ी दिर पहले तक तो सही हो अरा था अभी उसको अचानक पता चला है कि मुझे फॉर्मैट नहीं दिया अच्छा जो TTF होता है था हुआ अज ब format लगा देते हैं हमें इसको format देते हैं सबके साथ सभी यह ने control D से सबको select किया और इतर लागे paste कर दिया अब खुश नहीं अभी भी जब मैं reload करता हूं तो यहां सिर्फ एक font load होता है बाकी के font load नहीं होते हैं मैं तरह अपना इसको बंद करके live service waiver को माद सभी पाफ करें चला लेता हूं मेभी लग को सर्वर करके चला लेताहं करने और एक को लोड कर रहे कि एक WORLD कर रह एक कि फोन रोड़ कर रख बाकी नहीं कर लागा पहला ये वाला इसको अटादताहू गा सब अब दूसरा लिट रहा है सिर्फ येज अब इसको भी में रोख देता हूँ तो अभ है रोगा लाइत उसके बार यह अब रोवटो लाइट आ गया यह सिर्फ पाला लोड कर रहा है गाटा कर रहा है यह आगे गाट नहीं न अच्छा खेर तो यह तो एक चीज हो गई अब हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं बहुत लंबी हमने कर लिया है इसमें कहानी तो अब हमने अगला काम क्या करना है यह जो हम खुद से फॉंट फैमिली बना रहे हैं यह हमें नहीं बनाना है सब्सक्राइब करना है यह एक कोड लिखकर देते हैं यह साइड में वह लगा देते हैं इजट से यह तर्डावनलोड का बटन दबा दिया ना अच्छा यहां पर कोने पर क्या लिख वारा है व्यू सेलेक्टेड फैमिली जो अभी तक आपने सेलेक्ट कर लिए ना वह यहां और यहां पर चुनना मुनना सा इसने कोड लिखके दे दिया कि भाई आपना यह वाला कोड क्या कर लो आप कॉपी कर लो ऐसे और वह पे जाके उसको जब खागो और जब कोड लिखना है आपने तो ऐसे करके लिखना है तो यह मैंने कॉपी किया और यह ले जाएके मैंने कहा रख दिया इन सब को इन सब को मैंने रोग दिया इस सब कोई काम नहीं है यह मैंने मतलब बता दिया चलो सही है सब कोई काम नहीं है आपने सीधा सीधा जाके इस स्टाइल से पहले लगा देता हूं एक्चली यह मैंने क्या लगा दिया एक दो और तीन तीन स्टाइल इस पर अप्लाए कर दिया है अच्छा यह जो थर्ड वला स्टाइल है न इसको आप देखो गोर से कि क्या बता रहा है इसमें कह रहा है भाई इसमें यह कह रहा है एस्टी पीएस कॉलन फॉंट डॉट गूगल एपियाईस डॉट कॉम सीएसस टू फैमिली इक्वल्स टू रॉबोर्तो इटैलिक और वेट कौन-कौन से आपने उठा है वो और एंड में डिस्प्ले इक्वल्स टू स्वाप कर इसने बता दिया अब देखो अगर मैं यह URL उठाके ना डायरेक्ट अगर यह URL उठाके अगर मैं डायरेक्ट यहां पर लिखता हूं ब्राउजर में अपने जागे इस स्टाइल शीट जो आती वह स्टाइल शीट तो मैं देखू उसमें है क्या लिखा वा तो वो कुछ इस आप खुर्ण वेड इसका 100 और डिस्प्लेश वाप अब यह URL होगा वा मसल में बहुत ज्यादा शॉर्टकट मार पर्द है हमने यह फॉर्ण फेस एक एक फेस अलग अलग बताना था हमने यह इनोंने बनाया वह रहा एक एक फेस अलग अलग बनाना था हम बहुत ज्यादा तो यह पूरा का पूरा स्टाइल शीट है जो इन्होंने लिखा वह यह महनत आपको करनी थी वह उन्होंने करती और हमने क्या करना है अब जाके इसको मैं हटा देता हूँ यासे क्योंके गलत कोड है तो इसको रखना नी चाहिए अच्छा अब मैंने क्या करना है यह मली रोबोटो अटाके ना सिर्फ रोबोटो लिख दूँगा है यह और यह चलना शुरू हो जाए ठीक है यह चलना शुरू हो गया अब इसको मैं गॉर तो अब मैं बोलूँ गया अब मैं इसको बूलूँगा के बढ़िया अब कर जो इस टाओल हो आपन्ट स्टाइल हा यह सभे चलेगा फॉंट इसाल इटालिक तो यह इतालिक हो गया सभी इसको मैं 600 गरूँगा इटालिक तो यह जो हैं जो मैंने सलेक्टियों हो वो यह weight effort का boldness नहीं अभी यह proper term है that is called weight तो हम proper term बोलेंगे अब आज से जो भी बात करेंगे ठीक है भई अब इसका downside सुन लो क्या है इसका downside यह है क्योंकि हर दफ़ा यह internet से इसको download करेगा तो आपका जो page load होगा यह उसको slow down करेगा सही है तो जो हमने पहले code लिखा था वो बहतर code था अगर तो आप इस style sheet को download कर लें और download करें अपने बास save करके उसको attach करें that would be a much better option लेकिन ideal case यही होना चाहिए कि आपके बस तमाम font downloaded हो सब कुछ आपकी website के अंदर हो आपके server के अंदर हो वैसे तो हमारी खुद की website भी Google भी होस्ट हुई भी है तो अगर Google डाउन होगा तो मेरी website भी नहीं को लेकिन जस्ट इन केस यह टियर डिपेंडेंसी की बात है ठीक है कि ज़रूरी थोड़ी हमें आज मेने Google भी गया हो तो हमेशा Google पे करो कल को हो सकता है माज on पे कर दूँ लेकिन internal coding थोड़ी चेंज कर सकता हूँ में run time पे तो मैं कोशिश यह करूँगा कि यह तमाम चीजें जो है वो मेरे ही website के folder में हो ना कि उसको हर दफ़ा इंटरनेट से डाउनलोड करना पड़े ताकि कहीं पे भी चली जाए मेरी website एक तो वो dependency ना हो उसकी किसी दूसरे server पे और दूसरी बात कि तमाम की तमाम चीजें ना मेरे folder में हो imagine करें कल को Google ने फॉंट रिडिस continue कर दियो तो फिर भी मेरे पास यह बंद नहीं होगा चलना क्योंके मेरे पास वो फाइल से हुई भी अचली जी अगर आपके पास कोई फाइल है जैसे मेरे पास के अंदर आपने दिखाया था example है क्या आपके computer के अंदर कोई फाइल डाउनलोड है वो में यह बंद नहीं है तो वो लग जा हम लग उसका होगा है नहीं तो वो वेबसाइट के फोल्डर में नहीं जो भी वेबसाइट खोलेगा उसके बद चल जाएगा नहीं है आपने बुरा ना कि अकर वेबसाइट के शुडर है अगर नहीं करता है कि वहां पे जो ए शूपलो हो गया यह फे डिसकर्टिए हो गया तो यह जादा बैटर हो है कि अगर आप फाइज दाउनलोड करके इसको अटेश करो तो अगर वो फाइज में बस ना होई तो वो पॉंट दिखाएगा नहीं दिखाएगा न एक्चली डिफॉल्ट कर देगा उसको देखो असल में तुमारा में सवाल समझ गया हूँ एक बात पहले तो गौर से समझ लो कि यह जो वेबसाइट को स्लोडाउन करेगा ना यह खुलते वे वो जिंदगी में सिर्फ एक दफा गरेगा जब वो गूगल सर्फ पे किसी ने जागे लिखा हाउ टू मेक पीजा और सामने रिजल्ट आया अब वो वेबसाइट पहली बार ही खोलेगा ना यह पैली बार में अगर उसने लोडिंग लिया ना तो फॉरन बैक करेगा और अगले रिजल्ट पर जाएगा तो पहली बार वाला ही यतनि अतर पहले है तो अगर वोडी को फ्यूर हर लिया यूजर को उसका अरन करो like कितने पैसे लोते आपको मजबूर किया ज्या करते हैं जो कि मिछ वह घुटमेंट वगरा करते है झोकि भाई 먹어 bien विविटिजमेंट करते हैं, तो उससे सेल किजनी होती है, एक सर्टेन मांट हो आता है consumer acquisition प्राइस एक बंदें passport का रूप है, कि एक बंदे 100 क्यूहां करता है तो पैपसी ले लेता है, कि सि दूसर है में शायद इस से कम यह से ज्याद हो अमेरिका के अंदर अगर पैपसी वाले मार्केटिंग करेंगे तो उनकी कस्टमर एकुजिशन शायद सौर पैनी शायद पंदरा अजार तक अब भी पहुंचे क्योंकि अमेरिका में कोक चलता है कोक वालों ने अक्वाइर किया हुए वहाँ के लोगों को तो उनसे चीन के अक्वाइर करने में बहुत जादा पैसे लगेंगे तो कस्टमर एकुजिशन असल में तो दूसरी बाह तो अगर वह आ गया न तो इसका मतलब अगर मैंने यह डाउनलोड करके फॉल्डर में रखा हुए ठीक है तो जब इसस्टमर यह वेबसाइट आपकी खोलेगा तो उसके लिए तो इस्टिल वह डाउनलोड हो रहा है चाहे आपके 서plet से हो चाहे गूगल के सर्वरस वह डाउनलोड HOLड हो रहा SMITH समझरियो बात? लेकिन इस case में जब आपके server से होता है तो थोड़ा सा fast होता है fast इस वज़े से होता है कि वो आपके server से सीधा सीधा उटके आती है और वाइस आपको पता है आजकल जो जदीद अप्रोच उसमें थोड़ी देर तक सर्वर यूज ने किया तो वो स्लीप में चला जाता है तो अब गूगल फॉंट के सर्वर को हिट किया जाया अगर वो थोड़ा स्लो चल रहा है तो मसला है ठीक है अच्छा अब आपके सर्वर से होने में और उसमें होने में बहुत माइनर सा फर्क है लोड हराल में होगा स्लोडाउन उतना ही करेगा पेज को तो इन दा फस्ट प्लेस यह होना ही नी चाहिए कि अब अलग से कोई फॉंट लगा रहा है एक दूसरी अप्रोच इसके लिए भी की जाती है लेजी लोडिंग का स्तमाल किया जाता है लेजी लोडिंग यह होती है कि आप कोई भी फाइल ऐसी अटाइस करते है आप कहते हैं कि यार में पेज को लोड कर लो पहले उसके बा अबया है कि यार्ग यार disg2 ऌकिन इस लोडिंग का सिंग और ईकरर रहा है इसे वणिद होगना अट यहां उसे तरछा हो यूंग कि आंन्ट्री वड़ोड कॉन सी करनी है में पहले करनी है पेज से यरू पेज नियान के दर्मयान में साथ साथ एसंगरोनाइस करनी है यहां तो यह सबसे लास्ट में लोड होगा, मगर उससे होगा क्या है यह तीन सीयसेस जो मैंने लिखी थी ना वो गुगल लिखके दी भी ए मैंने उसको अटाइस करो दी अ पक्सर क्या चिए अपकी के पास ये लोड नहीं है नहीं है? हाह Eusk pela नहीं है.. फश्टे पां नहीं है, रोभोटो किसी भी PC में नहीं होगा पहले से हाह bagus कि abbiamo पीसी में लिकर नहीं जाएगा वो रहेका उस विंडो के अंदर अंदरर नहीं गा इस वाले तरीके से जो डाउनलोड होगा फॉन्ट वो उसके PC में इंस्टॉल नहीं होगा, वो उस ब्राउजर के विंडो के अध्धत्ता ही रहा हुगा इस दो कि चेशल के और को उसके सबस्क्याओ इन मेनी भी श्लोड एचारा हुगा अच्छा मैं क्या था निए जयल से लिए डेड और मैं लेजी लोड़िंग अगर मैं लगा गागूं कि मैं इसको लास्ट में लोड गरो तो उससे होगा यह कि जब वेबसाइट शुरू में खुलेगी तो जैनरिक फॉंट दिख रहे होंगे थोड़ी देर पर ठक करके फिर फॉंट चेंज होगे अब डिपेंडिंग ओन कि आपकी वेबसाइट किसीज किये और आपके लिए क्य अचानक चेंज होना क्या आपके लिए बेरेबल है अगर जैसे जैसे मैंने जिकर किया कि हैर हाउ टू में पीजा पीजा की वेबसाइट उसमें अगर फॉंट लास्ट में लोड होता है तो शायद बेरेबल है क्योंकि बंदा असल में पीजा की रैसिपी देखने है कुछ ऐसे केसेज हैं जैसे जहां पर बंदा फॉंट देखने के लिए आ रहा है ब्लॉकिंग वेबसाइट वगरा है कोई ऐसी चीज़ तो उस पर फिर जाना मैं यह काम शायद ना करूँ तो केस्ट यह वेरी करेगा डिफरेंट अप्रोचेज हो सकती है डिफरेंट स्ट् का पता नहीं होगा तो फिर आप डिसीजन कैसे मेक करेंगे तो प्रोज अन कॉन्स हर चीज के अपने अपने तो बहुत सारी कॉलिटीज होंगी इस फॉंट में जो जिस से फायदा उठा सकता हूं लेकिन उस फायदे को ठाने के लिए मुझे पहली दफा में पेज मेरा स्ल आपको वो चीजे पता चलती जाएंगी नई डिवलपमेंट्स भी होती है जिद्दत भी आती है में भी कल को गूगल काया कि गूगल क्रोम मेरा रोबोटो फॉन पहले से मिलेगा आपको में अभी तक तो नहीं है यह सकता है बोले तो हो सकता है गूगल क्रोम पे जब यह लगा है और इसको लोड़ करने के बजाए गूगल क्रोम से उठा के दिखा दे तो इस तरह की स्ट्राइटीज अभी वो कैनेरी करके वो उन्होंने बनाया ना जो बहुत सारी इसमें डिवलपमेंट्स हुई है जावा स्क्रिप्ट में बहुत सारी चीजे नहीं आइड की तो है तो है काफी नए टेग्स एड़ कि ए वो सिफ गूगल करोम के लिए मतलब बाकियों भी आएगा इस्ता हिस्ता तो जो काम एकमा स्क्रिप्ट ने किया था जावास्क्रिप्ट पाँच में उस जमाने में किसारे लोगों को एक जगा कठा करके फिर डिवलपमेंट की वो काम आप काइंड ऑफ गूगल करने जा रहा है तो इसमें मजीद जिद्धत आएगी टेकनॉलोजी रुपती नहीं है कंटिनियसली इवॉल्फ करती है तो आज की क्लास को हम यही तक रखते हैं और नमास का टाइम हो चुका है आप सब लोग नमास पढ़ की जाईएगा ठीय है चला लाफसाँ